असलावलेखम। दूस्तों उम्यद करता हूँ की आप लोग에요 से होँगे। दूस्तों आज लेक्षर कियो पार्शल ये से रिलेक्टीड है तो हमाज एक क्यूश्ञ चेह कुर्ण करते हैं तो दूस्तो इस question को जो है ना result करना है partial fraction में तो दोस्तों बहुत ही असान सवाल है आईए देखते हैं कि यह किस तरह जो है ना partial fraction में result होता है क्यूंकि यहां पर हमें तीन factors given हैं तो हमारे पास तीन factors आएंगे A, B, C ठीक है तो हम क्या करेंगे इनको पहले लिख लेते हैं X-1, B, X-2, C, X-3 ठीक है दोस्तों यह step करने के बद हम क्या करेंगे multiply करवा देंगे both side जो है यहां पर तीन factors हमें given हैं इन तीनों का हम multiply करवा देंगे both side ठीक है multiply X-1, X-2, X-3, both side इनको जब multiply करवा देंगे both side तो दोस्तों यह पूरा fraction हमारा नीची वाला खतम हो जाएगा जब इसके साथ यह multiply हो जाएगा ठीक है तो यहां भी हमारे पास बच जाएगा 2X-1 is equal to यहां पर जब एक के साथ जब हम इस पूरी function को multiply करवा देंगे दोस्तों X-1 से X-1 खतम हो जाएगा बागी के दो टाम हमारे पास बच जाएगे X-2 and X-3 ठीक है सेम इसी तरह B के लिए हम चेक करेंगे तो X-2 से X-2 खतम हो जाएगा तो हमारे पास बचेएगा X-1 and X-3 प्लस C के लिए अगर हम चेक करेंगे तो दोस्तों X-3 खतम हो जाएगा बागी के दो टाम जो हमारे पास हो गए X-1 and X-2 ठीक है तो यह हमारे पास बन गया अब क्यूंकि हमें X की A की A और B और C की विल्यू फाइंड करनी तो दोस्तों हमारे पास जो है ना X की विल्यू निकालेंगे हम यहां से ठीक है जिसे X-2 गिवन है इस तरह X-3 गिवन है X-1 गिवन है तो इन तीनों में से कोई एक हम लेट कर लेते हैं कि X-2 is equal to 0 के बराबर है तो X-2 के बराबर आ गया ठीक है X-2 के बराबर आ गया तो आप हम क्या करेंगे इस X की विल्यू को हम इस equation में put करेंगे इसको हम equation number 1 बोल देते हैं ठीक है equation number 1 में put करना है ठीक है जोस्तों X की वेल्यू हमारे पास क्या है minus 2 ठीक है plus 1 is equal to a minus 2 plus 2 यह x plus 3 plus b minus 2 minus 1 minus 2 plus 3 plus c minus 2 minus 1 and minus 2 plus 2 ठीक है यहां पर हो जाएगा 2 2s of minus 4 plus 1 is equal to ठीक है जोस्तों यह minus 2 plus 2 है यह cancel हो जाएगा जब यह 0 हो जाएगा पूरा ट्रम तो यह इसके साथ भी 0 हो जाएगा ठीक है a जो है हमारे पास क्या हो गिया कि एह हमारे पास क्या हो जाएगा 0 plus b की विल्यू हम चेक करें तो mineus 1 minus 2 minus 1 तो कितना हो जाएगा कि मैनस 1 minus 2 हमारे पास कितना हा जाएगा minus 3 और यहां यहां पर एक उनने सब्सक्राइब एक मैंस सब्सक्राइब नारं मांश इसाथ कर्षाथ हो जाएगा यहां पर खत्म हो जाएगा यहां पर प्लास ऐगा यह पूरा फ़क्तम हो जाएगा से बी की विलो उम्हेरे पास आ जाएगी जो के माइनस 3 है ठीक है माइनस फिलस माइनस 3 is equal to माइनस 3 भी ठीक है माइनस 3 से जब 3 डिवैड हो जाएगा तो यहां पर हमारे पास जो हैना क्या आ जाएगा बी की विलो हुमारे पास आजाएगा one ठीके दोस्तों ब्यकर टो मारे पास one आ गया शेम इसी तरह हमें अब next जो है हमें लेना है एकस का विल्हू हम लेना है तो प्रटों we have now be in a guess प्ल्ड ले लिए था अब हम लेंगे x plus 3 ठीक है next जो हमारा होगा वो कुछ इस तरह होगा कि x plus 3 लेंगे is equal to 0 तो यहाँ पर आज जाएगा x की value हमारे पास आज जाएगा minus 3 और x की value जो हम put करेंगे equation number 1 में put करेंगे ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2 minus 3 plus 1 is equal to ठीक है यहाँ पर आ गया अब a minus 3 plus 2 यहाँ पर आ जाएगा minus 3 plus 3 ठीक है यहाँ पर खत्म हो जाएगा b अब देखें दोस्तों हम चेक करते हैं कि यहाँ पर भी plus 3 आ रहा है वो term पूरा खत्म हो जाएगा ठीक है क्योंकि अब देखें यहाँ पर अगर मैं minus 3 put करूंगा तो यह 0 हो जाएगा b की value 0 हो गया ठीक है a का value 0 हो गया तो हमारे पास सिर्फ c का value आएगा तो हम direct c का value लिख लेते हैं क्योंकि a भी हमारे पास 0 हो जाएगा b भी 0 हो जाएगा और c की value हो गाम लिखें तो c हमारे पास कुछ इस तरह आ जाएगा minus 3 minus 1 minus 3 plus 2 ठीक है 2 3 6 minus 6 plus 1 is equal to यहां पर जाएगा minus 3 minus 1 तो यहां पर जाएगा c की value minus 4 ठीक है minus 3 plus 2 तो minus plus minus 1 हो जाएगा ठीक है minus 6 plus 1 4 1 जा 4 minus 4 आजाएगा ठीक है 4 c ठीक है अगर minus यहां पर हम देखेंगे minus 6 plus 1 minus plus minus तो यह आजाएगा minus 5 is equal to minus 4 c और c की value जो हमारे पास आजाएगा यहां पर minus 4 minus 5 और minus 4 minus minus तो c की value हमारे पास आजाएगा 5 upon 4 ठीक है दोस्तों c का value भी आ गया हमारे पास अब हम क्या करेंगे x की value जो है हम लेंगे x minus 1 तो x का value अब next जो टो हमारे पास आजाएगा x minus 1 is equal to 0 तो यहां पर x जो है हम 1 put करेंगे इन तीनों में ठीक है दोस्तों हम डारे कर लेते हैं यहां पर देखते हैं कि जहां पर भी हमारे पास x में 1 आ रहा है तो वो सारा खतम हो जाएगा ठीक है अब देखें यहां पर अगर मैंनस x put करता हूँ minus 1 यानि कि 1 put करूँगा तो यह पूरे term 0 हो जाएगा और उसके बाद यहां पर मैं 1 put करूँगा तो यह पूरी term 0 हो जाएगा यानि कि B और C तो हमारे पास 0 हो गया उसके बाद final जो हमारे पास a का value आ जाएगा ठीक है इस तरह जो हमारे पास equation है वो है 2x यानि कि 1 plus 1 is equal to a x हमारे पास कितना है 1 plus 2 1 plus 3 बाकी कि जो term है हमारे पास B भी 0 हो जाएगा प्लस C भी हमारे पास 0 हो जाएगा 2 1s 2 plus यहा पर आ जाएगा 3 और a कितना जाएगा यहां पर यह थारी हो जाएगा और यहां पर यह 4 हो जाएगा तो यहां पर हमारे पास 30 सा जाएगा 12 と思います 12 आ जाएगा और एक का value हमारे पास कितना हो घिया 3 upon 12 इसको मज़ीद के इंसल कसा 3133 412 तो एक की विल्यू जो हमारे पास आ गई वन आपकोन 4 ठीके दोस्तों यह यहां तक जो हैना हमने देख लिया अब हम क्या करेंगे इसको जो हैना अपने इस एक्वेशन में पूट करेंगे जहां पर ए बी और सी गिविन है ठीके तू यहां पर देखते हैं कि ए हमारे पास कितना आ गया एक्स माइनस वन ठीके पिलस बी की विल्यू हमारे पास कितना आ गया वन आ गया तो यह आज़ेगा वन आपकोन एक्स पिलस टू पिलस psr का विल्यू चेक करेंगे तो 5 अपकोन 4 नीचे हमारे पास CS3 के यह हमारे पास आ गया x-13 तो ध्यकी अज़ेगा पास फ्लेक्शन को हमने रिजोल किया चोके हमारे पर फैनल टरम हमारे पास यह आ गया ठीकर दोस्तों तो मिद करता हूं कि आप लोगों जरूर समझ में आया होगा मज़िद वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्क्राइब जरूर करें थैंक यू